महिला और बच्चे की गली लास मिलने से संसनी एक नकाब पोस महिला और बच्चे की सरी गली लास मिलने से इलाके में संसनी फैल गई है लोग सोच कर हैरान है कि इस जंगल में किसने और कैसे महला और बच्चे की हतिया कर फेक दिया है घटना पुपरी थाना छेतर के सा जहां पूर बेड़वा मौजे की है लास की सिनाक्त नहीं हो पाई है फिलहाल पूलिस घटना अस्तल पर पहुँच कर लास को पोस्माटम में भेजने की तैयारी में जूटी है अस्थानिय लोगों ने बताया कि भैस चराने गए लोगों को काफी बद्वू लगा तब ही किसी की नजर महिला की लास पर पड़ी देखते देखते भारी संख्या में लोग पहुँच गए गटना अस्थल पर छोटे बच्चे का पैंट चबबल एबं अन्य निसान ऐसे मिले जिसे लगता है कि महिला के साथ एक छोटा बच्चा भी था मिर्थ महिला नकाब पहने हुई है जो पास में ही महिला का चबबल भी है लोगों का अंदाजा है कि किसी ने दूर से लाकर महिला की हत्या कर दी है अस्थानिय लोगों ने बताया कि दो वर्स पहले भी इस जगह पर एक वैक्ती की लास मिली थी बाद में उसकी सिनाक्त हो गई थी घटना अस्थल पर परसिक्चू एसपी दिक्चा एबम पुपडी थाने के एस आई राम बिने पासवान घटना अस्थल पर पहुँच कर आगे की पड़किडिया में जुट गए है अब देखते रहे केफोर्यू न्यूस वीडियो को सेर जरूर कर दें अज सुबह मैं खबर मेली कि आपके घट बॉड़ी मिला है महीला का अगयात महीला का तो हम यहाँ पहुंचे यहाँ पहुंचने पर पता चला कि एक और बच्चे का तो भी त़तीश जारी है कि यह शुरु आती काम आगे पुष्टाश कर रहे हैं अब लोग कुछ इंफर्मेशन मेले फोटो के हिसाब से कि कौन है कहां से तो प्लीज अवगत कराई तो प्लीज अवगत कराई तो क्या घटना है यहां पर अब लोगों सूचना जैसे मिला है तो हम लोग आया है यहां कौन जगा है यह है यहां पोखर भीडा काई लड़ाई बन है इसको अबर्भा मजरा उस पर वहीं पर आया है हम लोग पता चला है उसके बाद देखने का है तो वहां पर एक फो लेडिस थे एक बच्छा का लास मिला है लास को देखने से पता चल रहा है कि 10-15 दिन का होग अगल बागल में कुछ मिला और भी दिखाई पड़ा है बताया क्या यह गाउं पोखर भीरा बैडबा मोजे में आता है यहां बगीचा सभी लोकल पोखर भीरा वाले का बघ्चा उन हे यहां पर इस से पहले अभी जो लास मिला है इस से पहले दो साल पूर एक लास ऑर मिला था उस लास के बारे में जो अगर अथी किया जाई तो उसके बाद भी प्रसासन औ Siad59.hand此क कर रहा थे लास को कि जो भीरागल पर्षा ना होहां भी लास लांके यहां पर त्षिक दिया जाता है निसान सब दिखाई दे रहा हो से क्या समझ में यह रहा है बचलाइं को घसीटे हुआ है जनबर गसीट के पूरा तहस नहस किये हुआ है बच्चा को कालास हलका होता है साल देर साल दो साल का बच्चा कालास है उसको घसीट के पूरा जानवर घसीट